आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जब हमारे यहाँ कोरोना का टीकाकरण होना शुरू हुआ था तो बहुत सारे लोग एक तरह से आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे, इसमें टीका लगवा रहे थे। लेकिन आपने देखा है कुछ समय बाद टीकाकरण की दर भी कम हो गई है और लोगों में जागरूकता का भी अभाव देखा जा रहा है। आप लोगों ने कई लोगों के मुँह से ये भी सुना होगा कि टीकाकरण से एक तरह से नुकसान भी देखा जा रहा है, और मैंने भी कई लोगों के मुँह से सुना है कि अगर कोई टीका लगवा लेता है तो उसकी डेथ हो जाती है, ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है। तो ये सभी अफवाह है, समझ रहे हैं आप लोग, झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। और ये भी आप बेहतर भी जानते हैं कि झूठी खबरें कुछ ज़्यादा ही जल्दी फैलती हैं। तो अभी भी कोई नहीं, आप लोगों को टीका लगवाना है। और अभी आप देख रहे हैं कि हमारे देश में दो वैक्सीन लगाई जा रही हैं। ये आपकी एक है आपकी COVAXIN, दूसरी आप देखते हैं को COVISHIELD है, ठीक है। और याद रखिए इन दोनों में से एक आप लोग लगवाइए ज़रूर, और दोनों आपको खुराक लेनी है, ठीक है। अब हमारे इसमें भारत की बात कर लीजिए या आप देखिए विश्व की बात कर लीजिए, बहुत सारी चुनौतियाँ भी देखी जा रही हैं। अब आप देखिए हमारे देश में बहुत बड़ी संख्या है, एक जनसंख्या भी है, और आप समझ सकते हैं कि लोगों में जागरूकता का अभाव भी है। इसीलिए आप देख रहे हैं कि और वैक्सीन पर्याप्त मात्रा में भी नहीं है, उत्पादन भी नहीं हो पा रहा है, तो ये भी चुनौतियाँ देखी जा रही हैं। और आपने अभी हाल ही में देखा होगा कि जो टीकाकरण तकनीकी सलाहकार है, इसने जो अभी जो आप देखते थे कि पहली खुराक और दूसरी खुराक के बीच 28 दिन या एक महीने का टाइम मिलता था, अब इसे बढ़ाकर अब कहा गया है कि 12 से 16 सप्ताह के बाद ही दूसरा टीकाकरण करवाया जाए, जिससे क्या होगा कि पहली डोज हर किसी को मिल सके। और दूसरा ये भी कहा गया है कि कोरोना से जो ठीक हो चुके हैं लोग, ये अगर छः महीने के बाद टीकाकरण करवाएँ तब भी इन्हें काफ़ी फ़ायदा भी मिलेगा। तो ये भी सलाह दी गई है, देखिए, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि भारत को देख लीजिए, चाइना को देख लीजिए, काफ़ी बड़ी संख्या है, जनसंख्या यहाँ रहती है। और आप समझ सकते हैं कि हमारे देश में आप, आप जागरूकता का अभाव देख सकते हैं, या आप देख सकते हैं कि जहाँ कम लोग पढ़े लिखे हैं वहाँ भी इस तरह का डर फैलाया जाता है। अगर हम लोग वैश्विक यानी कि मुद्दों के बारे में बात करें, क्या प्रॉब्लम बनी हुई है उनमें, तो सबसे पहली पहली प्रॉब्लम तो यही है कि विशाल जनसंख्या। आप देखते हैं कि दुनिया भर में लगभग सात बिलियन लोगों को टीकाकरण लगाया जाना है, और जिसमें से आप देखेंगे अत्यधिक टीके दो खुराकों के माध्यम से दिए जा रहे हैं, और जाहिर है कि मांग बहुत अधिक भी है और उस हिसाब से उत्पादन नहीं हो पा रहा है। तो ये तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई कि जनसंख्या का। आप समझिए कि जिनके पास कम जनसंख्या है वो आसानी से टीकाकरण कर सकते हैं।
उन देशों के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ी हुई है जिनकी जनसंख्या अधिक है, क्योंकि सभी व्यक्तियों तक पहुँच पाना एक तरह से बड़ा मुश्किल है। और आप समझ सकते हैं कि सभी व्यक्तियों को अगर वैक्सीन नहीं दी जा पाई तो हम लोग जो चैन ये चली आ रही है इसे भी नहीं तोड़ पाएंगे। दूसरा इसमें एक और प्रॉब्लम खड़ी हुई है, समस्या आत्मकेंद्रीकरण की भावना। उपलब्ध टीकों में से 80% से अधिक को पहले ही खरीदने का ऑर्डर दिया जा चुका है और दुनिया के कुछ चुनिंदा देशों द्वारा इनका स्टॉक किया गया है, जिनके पास एक तरह से आर्थिक स्थिति जिनकी अच्छी है, जो पावरफुल है, उनके द्वारा पहले ही एक तरह से स्टॉक कर लिया गया है। ठीक है, अब प्रॉब्लम उन लोगों के, उन देशों के सामने खड़ी होगी जो आप समझिए कि गरीब हैं। ठीक है, अफ्रीकी महाद्वीप में आप देख सकते हैं जो वैश्विक आबादी के केवल 20% का प्रतिनिधित्व करते हैं ये देश जो 80% टीके इन्होंने ऑर्डर किए हैं। ठीक है, और यहाँ तक कि आप देखेंगे विश्व स्वास्थ्य संगठन कि कोवैक्स जैसे प्रयासों से अफ्रीकी आबादी के केवल 1% लोगों को ही अब तक वैक्सीन पर प्राप्त हुई है, मात्र 1%। और आप जानते हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ये दुनिया भर में जो भी स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को देखभाल करता है एक तरह से, और इसकी स्थापना आप जानते होंगे 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। ठीक है, इससे क्या होता है, इससे भी आपके कई बार संगठनों से डायरेक्ट क्वेश्चंस भी पूछ लेता है, फिर चाहे आपका स्टेट पीसीएस हो या आप देखते होंगे सिविल सर्विस के प्रीलिम्स में भी आ जाते हैं कई बार, वनडे एग्जाम में भी डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो इन संगठनों के बारे में ज़रूर याद रखा करिएगा। ठीक है, और 7 अप्रैल को आप देखते होंगे कि विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है। दूसरी इसमें तीसरी समस्या ये भी खड़ी हुई है कि आपातकालीन स्वीकृति में देरी। अमेरिका द्वारा अब तक केवल 3 टीकों, जिसमें आप देखेंगे एक फाइज़र है, दूसरा आपका मॉडर्ना है और तीसरा है जैनसेन को अनुमति दी गई है। सबसे सस्ती एस्ट्राजेनेका वैक्सीन अमेरिका में अभी भी अनुमोदन की परीक्षा कर रही है, प्रतीक्षा कर रही है, एक तरह से इंतजार कर रही है। हाल ही में आप देखेंगे ब्राजील में रूस के स्पुतनिक वी के लिए अनुमोदन को अस्वीकार कर दिया गया है। और हमारे यहाँ भी देखेंगे आप लोग कुछ समय के बाद जो आपकी रूस की स्पुतनिक वी है इसे भी अनुमति मिल जाएगी। एक आप देखेंगे चीन के सिनोवेक और सिनोफार्म के टीकों टीके अभी तक पश्चिमी देशों में स्वीकृति नहीं है, यानी कि इन्हें भरोसा नहीं है एक तरह से। ठीक है, और अगर भारत की चुनौतियों की बात करें तो सबसे पहले तो आप समझिए जनसंख्या ही एक तरह से आप कह सकते हैं कि चुनौती बनी हुई है। दूसरी आप कह सकते हैं कि एक तरह से जागरूकता का अभाव, लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। ठीक है, इसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं कि सीमित आपूर्ति, भारत के दो वैक्सीन, एक COVAXIN और दूसरी एक COVISHIELD, निर्माताओं की सीमित क्षमता इस संदर्भ में एक बड़ी चुनौती है और इस पर भी राज्य सरकारों और निजी अस्पतालों द्वारा लगभग वैक्सीन की आवश्यकताओं संबंधी आदेश दिया जा रहा है, जिन्हें पूरा करने में महीनों लग सकते हैं।
यानी कि ये उत्पादन नहीं कर पा रहे हैं जितनी की ज़रूरत है एक तरह से। ये भी आपकी बहुत बड़ी समस्या है। और आप समझ सकते हैं कि जब वैक्सीन ही उपलब्ध नहीं रहेगी तो कहाँ लोग लगवाएंगे। आप देख रहे हैं कि पहले आप देखते थे कि 45 प्लस लगवाई जा रही थी लोगों को, 45 की जो जिनकी एज ऊपर थी। फिर आपने देखा है कि 1 मई से आपकी 18 प्लस, 18 से ज़्यादा जिसकी एज है उन्हें टीकाकरण करने की अनुमति मिल गई थी। लेकिन आपने रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, अभी भी आपको डेट नहीं मिली हुई है कि इस डेट को आपको वैक्सीन लगेगी। ये भी बड़ी एक तरह से चुनौती इसीलिए है क्योंकि एक तरह से वैक्सीन ही नहीं है, ठीक है। और ये भी आपने सुना होगा कई वैक्सीन सेंटर एक तरह से बंद भी कर दिए गए हैं इसी के, इसी समस्या के कारण कि वहाँ वैक्सीन ही उपलब्ध नहीं है। एक इसमें समस्या हमारे देश में ये भी बनी हुई कि आपूर्ति श्रृंखला में कमी। समग्र वयस्क आबादी का टीकाकरण करने के लिए महत्वाकांक्षी कार्यक्रम की आपूर्ति श्रृंखला में एक बड़ा अंतर देखा गया है। और यद्यपि भारत टीकाकरण की संख्या में अमेरिका और चीन के बाद तीसरे स्थान पर है, परंतु भारत की केवल 13% आबादी को ही एक खुराक मिली है। लगभग आप देख सकते हैं 2% का पूरी तरह से टीकाकरण किया गया है। आप समझ सकते हैं कि केवल 2% लोगों को ही अभी पूरी तरह से टीकाकरण दोनों खुराकें मिली हुई हैं। और आप समझ सकते हैं कि ये कितनी बड़ी जनसंख्या हमारे देश में। और कई देशों ने पहले ही अपनी आधी से अधिक वयस्क आबादी का टीकाकरण कर लिया है। जिनके पास कम जनसंख्या है वो आसानी से एक तरह से आप समझ सकते हैं कि टीकाकरण कर सकते हैं। जैसे हमारे देश में आप देख सकते हैं कि सिक्किम को ले लीजिए, कम जनसंख्या है उसके पास, वो बहुत जल्दी टीकाकरण की सुविधाएं उपलब्ध करा लेगा, ठीक है। एक आपकी इसमें समस्या ये भी है कि असमान खरीद प्रतिक्रिया प्रक्रिया, ठीक है। संशोधित वैक्सीन खरीद प्रक्रिया शहरों और कस्बों में छोटे अस्पतालों के लिए चुनौती पैदा करती है, क्योंकि उनके बड़े समकक्ष अस्पताल आसानी से वैक्सीन प्राप्त कर रहे हैं और जबकि उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, जो कि स्वास्थ्य सुविधाओं के मामले में शहरी ग्रामीण विभाजन को और अधिक विरूपित करता है। ये भी एक समस्या है। एक आप देख सकते हैं डिजिटल विभाजन, नई विकेंद्रीकृत वितरण राजनीतिक हिस्से के रूप में कोविन पोर्टल का डिजिटल पंजीकरण भी महत्वपूर्ण मुद्दा है, जो संभावित रूप से टीकाकरण प्रक्रिया को कठिन बनाता है। ये अपेक्षाकृत कम शिक्षित लोगों को कोविन पोर्टल तक पहुंचने और उसके अंग्रेजी इंटरफेस का उपयोग करना चुनौतीपूर्ण बनाता है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि आपके पास तो आप लोग पढ़े लिखे हैं तो आप तो आसानी से रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, या आप समझ सकते हैं उन ग्रामीण क्षेत्रों के बारे में सोच सकते हैं जहां लोग कम पढ़े लिखे हैं। और अभी आप देख रहे हैं कि सभी ऑनलाइन जो भी इस तरह की व्यवस्था है वो बंद पड़े हुए हैं।
कि वो वहाँ जाकर आपका अपना एक तरह से रजिस्ट्रेशन करवा सकें। कई लोग तो आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे जिनके पास स्मार्टफोन भी नहीं है, वो कैसे कर पाएंगे रजिस्ट्रेशन। तो ये भी एक तरह से चुनौती बनी हुई है। और यह देखते हुए भी भारत की आधी आबादी ही ब्रॉडबैंड इंटरनेट पर पहुंच है, तक पहुंच है और ग्रामीण टेली घनत्व साठ प्रतिशत से भी कम है। कहा जा सकता है कि अनिवार्य ऑनलाइन पंजीकरण प्रक्रिया शहरी केंद्रों के पक्ष में झुकी हुई दिखाई देती है। और आप भी जानते हैं कि शहरों में अधिकतर लोग अपना ऑनलाइन जो भी काम रहता है खुद ही कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास स्मार्ट है, नेट की व्यवस्था है एक तरह से आप समझ सकते हैं, और पढ़े लिखे हैं, जागरूक हैं। और गांव की क्या स्थिति है आप भी बेहतर जानते होंगे। बिहार, उत्तर प्रदेश, बिहार की स्थिति देखते होंगे, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश देश के सबसे कम टेली घनत्व वाले राज्यों में से एक है। और स्मार्टफोन या कंप्यूटर के साथ कंप्यूटर के साथ साथ तकनीकी तक कम पहुंच इसे और अधिक कठिन बनाती है। तो ये भी आप समझ सकते हैं क्या स्थिति बन सकती है। इसमें आगे की राय क्या हो सकती है, तो प्रभावी और सुरक्षित टीकों की जल्द से जल्द जांच करने और उन्हें मौजूदा पूल में जोड़ने की आवश्यकता है। और आप समझिए कि कोई तो इसमें बीच में विकल्प भी निकालना होगा हमें, या तो आप कह सकते हैं कि जो सरपंच या फिर सचिव होता है, सेक्रेटरी होता है, वो रजिस्ट्रेशन करवाए सभी लोगों के, पंचायत के द्वारा इस तरह से कोई मुहिम चलाया जाए, आसानी से हो सकता है। जो पढ़े लिखे नहीं है उनका भी आसानी से आप कह सकते हैं हो सकता है, और उनका काम भी यही है, वो कर भी सकते हैं आराम से। और इसमें भी देखना होगा, देखिए कहीं ऐसा ना कि उन लोगों को ठगा जाए। भारत का कोविड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन अभियान एक स्मरणीय मिशन होगा और यह न केवल अपनी आबादी का टीकाकरण करने के मामले में बल्कि दुनिया के एक बड़े भाग के निर्माता के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। और यह मिशन टीकों के विकास और वितरण से जुड़े मुद्दों को संबोधित करते हुए कम से कम सै कम से कम समय में सैकड़ों से लाखों लोगों को टीकों को कुशलता से प्राप्त करने के प्रयास में वृद्धि करेगा। और आप भी अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा और वैक्सीन लगवा लीजिएगा। और जब तक वैक्सीन नहीं लग जाती है और वैक्सीन लग जाती है उसके बाद भी आपको पूरी सेफ्टी बनाए रखनी है जब तक कि पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाती है। क्योंकि आपने तो टीका लगवा लिया, लेकिन आपके घर में जो बच्चे होंगे उन पर भी तो प्रभाव पड़ सकता है। और आप देख रहे हैं कि कई लोग दो दोनों खुराक लेने के बाद भी दोबारा कोरोना हो रहा है, तो ये भी एक चिंता बनी हुई है। लेकिन आपको टीकाकरण करवा लेना चाहिए, मैं तो कहता हूँ। लोगों की झूठी बातों में मत आइए कि ये हो जाता है वो हो जाता है। इसका दूसरा विकल्प भी तो नहीं है हमारे पास, ठीक है।
रजिस्ट्रेशन को आप लोग बड़े आसानी से कर सकते हैं। देखिए ये है आपकी CoWIN dot G O V dot in. इसे आप लोग जैसे ही किसी भी ब्राउज़र में आप लोग सर्च करेंगे, गूगल क्रोम में भी आप लोग आसानी से सर्च कर सकते हैं। यहाँ आप देखेंगे ऊपर ही आप लोग देखेंगे होम पेज पर, इस पर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोगों को इस तरह का इंटरफेस आप देख सकते हैं खुल जाएगा। और यहाँ आप लोग जैसे ही देखिए आप लोग रजिस्ट्रेशन, यहाँ आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका देखिए इस तरह से आ जाएगा। यहाँ जैसे ही आप लोग नंबर डालेंगे अपना और जैसे ही आप लोग इस पर गेट ओटीपी करेंगे तो एक आपके पास ओटीपी आएगा और जैसे ही आप लोग इंटर करेंगे आगे बड़ा आसानी है, आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए और आप में से अधिकतर लोगों के पास आधार कार्ड होगा भी, तो आसानी से आप लोग कर लें। और भी जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट हैं, अगर आधार नहीं है तब भी आप लोग आसानी से कर सकते हैं। तीन मेंबर और जोड़ सकते हैं आप और आपके अलावा तीन चार, ठीक है, तो ऐसा भी कर सकते हैं। इस पर जाकर आसानी से आप लोग जैसे ही बढ़ते जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है मुझे लगता है। ऐसा कोई भी आपको शब्द भी नहीं मिले और ना ही ऐसा कुछ समझ में ना आए, ऐसा कुछ नहीं मिलेगा, आसानी से आप कर लेंगे, ठीक है, ऐसे कर लेना।